अलो कैसे हैं आप लोग कैसा लग रहा है अमरस्ता आज हम जा रहे हैं गोल्डन टेंपल और गोल्डन टेंपल के बाद जाएंगे हम जलिया वाले भाग तो ऐसा करते हैं पहले जाते हैं जलिया वाले भाग फिर जाते हैं गोल्डन टेंपल और ये पूरा अमरस्तार का अग्सामें। इनको लेके जारा हैं... जल्यावाले बार में.. जल्ते हैं। जल्यावाले बार में.. एंट्री जर्ते है। और उन नहीं सहीदें को याद करते हैं.. जिनके उपर.. की यहें। GOMFA आदयोजने गुलिया चलाई थी। तो अब चल्ते हैं। जली आले बाग माँ तो हम जली वाले बाग के पास आ चुके हैं और जा रहे हैं जली वाले बाग के बाहर और यही रास्ता जाता है गोल्डन नेंबल को सामने हैं दर्वार साइब यह जली वाले बाग का टाइमिंग लिखा हुआ है यहां पर अंडी जी तो यह जली वाले बाग का गेट है और हम जा रहा हैं एंट्री करने आई यह अंदर चलो कि यहां से यह कॉरिडोर आजाओ तो यह उन सहीदों का नया कॉरिडोर बनाया गया है बागा बॉर्र तो हम आगे हैं जली वाले बाग में एक वाल फिर से और आपको उन सहीरों की आद दिलाने हैं तो हमारे साथ आए हैं अजय सर्मा जी और उनकी वाइफ आसाम से आसाम जोराट से और यह लोग बिजिट कर रहे हैं जली वाला बाग संव कर रहे हैं संव कर दोली वाल प्रफ़ल मुझा बनाया मुझा बनाया झाल रात terror कर दोगिता है बिएेबा हिस्गा है आपका सबसा है मैं जो बаноको आपक ढुडर बना परक दे करा कित्कचा प्रिप्टाभ डर प्रोग है खबंड्ड़ आप लगक कर दो ब्हुज है रिंध और इस सारे वही ब्लोडने सायन है आईए आपका ये एक मंदिर है कुवा आगे है कुवा आगे है ये मंदिर ये सारे ब्लोड निसान है इधर देखिएगा ये ये जो इतने भी मार्किंग की हुई है ये उसी टैम पर जब गोलियां चलाई गहीं थी तो जहां जहां पर पॉइंट आए है उसी को उन्होंने मार्क कर दिया है ये देखो पर आगे हैं जलिया वाले बाग में ये बही महन सही इस्तल है इसको आप लोग पार्क ना समझें ये हमारे देश के बहुत लोगों ने अपनी जान गवाने के बाद थी एक जाहिल एक जाहिल अंग्रेज में हमारे निहत्ते हिंदुस्तानियों के गोलियां चलाई थी ये बही सहीद इस मार्क है गोली मारके हत्या कर दी गई थी हम उनको सहीद ही बोलते हैं हमारे लिए सहीद हैं जब तक हमारी ज्यान रहेगी यह हमारे दिलों में बस्ते रहेंगे जय हिन जय भारत जैसे यह फूल खिल रहे हैं ऐसे ही किसी टाइम पेस जलिया वाले वाग में लोग खिलकिलाते थे और खिलकिलाट एक दिन इतनी भेयानक हुई कि पुछो मत इस भेयानक सीन को हम आज भी याद करते हैं ये है जलिया वाला बाग और जलिया वाले बाग को आप फील कर सकते हो कि यहां पे उसिन क्या हुआ होगा ये है सहीद कुँआ ये वही कुँआ है आपने देखा उन सहीदों पर क्या गुजरी होगी हमारे पीछे आप देख रहे हैं सहीद कुँआ और हमारी यात्रा समाप्त होती है हमने देख लिया जलिया वाला वाग और उन सहीदों को भी यात किया कि उन्हें कैसे अपनी सहावब भी पिसलते हैं आगे कि वेगे आपने जलिस झाल झाल